Hey, y'all, come look at this.
शाबाश बेटा।
21 दिसंबर 2021। सो भाई FREE FIRE की हिस्ट्री में एक ऐसा दिन था ये जिस दिन भाई इस दिन यार सही कहूँ FREE FIRE की जो जनता थी उन्होंने तो भाई पूरी ऐश ली यार, लाखों में डायमंड लिए, बट जो FREE FIRE वाले थे यार वो सीरियसली खून के आंसू रोए थे। सो अभी भाई तुम सोच रहे होंगे भाई मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ। सो यहाँ पर मैं तुम्हें कुछ चीज़ें क्लियर करूँगा इस ग्लिच के रिगार्डिंग कि भाई जिन बंदों ने ग्लिच यूज़ किया क्या उनकी आईडी अभी परमानेंटली बैन होने वाली है, because यार काफ़ी सारे यहाँ पर रूमर्स निकल के आ रही है। साथ साथ बताऊँगा ये ग्लिच क्या अभी भी वर्क कर रहा है, क्या फ्यूचर में भी कुछ ऐसा ग्लिच आने वाला है, क्या तुम्हें ऐसे ग्लिच ट्राई करने चाहिए या फिर नहीं। Because भाई ये जो ग्लिच था ना भाई सीरियसली FREE FIRE की हिस्ट्री में सबसे बड़ा ग्लिच था। लेकिन भाई तुम मैं, मैं तुम्हें एक सेकंड वीडियो दिखाता हूँ एंड तुम्हें बताता हूँ ये ग्लिच कैसे वर्क कर रहा था। सो यहाँ पर भाई जो वाला ग्लिच था यार ये वर्क कर रहा था रैपर विश करके इस वाले इवेंट में। एंड भाई अगर तुम सोच रहे हो मैंने ये वाला ग्लिच यूज़ किया तो भाई तुम बहुत ज़्यादा गलत सोच रहे हो, Because भाई मैं ऐसा बंदा हूँ जो रात के दो बजे सोता हूँ एंड सुबह के दस बारह तेरह बजे उठता हूँ, ठीक है।
बेशर्मो शर्म करो शर्म।
सो ऐसा सीन रहता है तो मैंने तो भाई ये वाला ग्लिच यूज़ नहीं कर पाया था। सो तुम में से जो बंदे मेरे जैसे हैं तो उन्होंने भी मैं भी ये वाला ग्लिच यूज़ नहीं किया होगा।
गजब बेइज्जती है।
एंड ऊपर से भाई पता क्या सीन है इसमें तुम्हें बताता हूँ, आजकल के दोस्त यार बहुत ज़्यादा हरामी होते जा रहे हैं। मतलब पता क्या वो अपना प्रॉफिट देखते हैं। अगर तुम मतलब उन्होंने अगर ये ग्लिच यूज़ किया होगा तो तुम्हें नहीं बताया होगा यार काफ़ी सारे दोस्तों ने। सो मेरे को भी भाई किसी दोस्त ने कॉल वगैरह नहीं किया, कुछ नहीं किया, मतलब चलने दो यार वो मौज लेगी। एंड अपने पास अभी भी कोई डायमंड नहीं है। बट मैं तुम्हें बताऊँगा अभी क्या सीन रहने वाले उन बंदों के साथ जिन्होंने यहाँ पर से लाखों में डायमंड लिए हैं, एंड क्या ये ग्लिच फिर से अपना आने वाला है या क्या कुछ सीन रहने वाला है, एंड गरेना के इस चीज़ पर क्या कुछ रिप्लाई है, सारा कुछ मैं तुम्हें बताने वाला हूँ। तो मैं सबसे पहले भाई तुम्हें इस ग्लिच को एक्सप्लेन कर देता हूँ कि इसमें हुआ क्या कुछ था।
तो करना।
सो, यहाँ पर गाइस सीन कुछ ऐसा था कि भाई इस गरेना वालों ने किए थे पहले तो सस्ते नशे, फिर एक इवेंट दे दिया रैपर्स विश करके, जिसमें उन्होंने इतना तगड़ा ग्लिच दे दिया ना, मतलब ग्लिच देता कोई नहीं है बट गलती से हो जाता है। सो यहाँ पर सीन कुछ ऐसा था कि भाई जैसे इस बंदे मतलब बंदे इस वाले इवेंट में स्पिन कर रहे थे, सो वो स्पिन तो कर रहे थे बट जितने ही वो स्पिन कर रहे थे उसके डबल डायमंड उनको वापस से मिल रहे थे, ठीक है। लेकिन भाई तुम देखिए पा रहे इसने इतनी स्पिन की एंड जितना इसने स्पिन किया उसके डबल डायमंड इसको मिल चुके हैं। लाइक अगर इसने पाँच हज़ार की स्पिन की सो इसको दस हज़ार डायमंड मिल गए, और जो दस हज़ार मिले फिर से स्पिन करो दस के बीस हो जाएंगे, एंड फिर से करो बीस के चालीस हो जाएंगे। ऐसा ऐसा करके भाई मैक्स से मैक्स तुम ये चलो एक क्लिक में भाई इन्होंने हज़ारों में डायमंड लिपटे हैं। एंड हाँ गाइस एक और बात की भाई जिन बंदों ने ये वाला ग्लिच यूज़ किया है एक बार कमेंट करके ज़रूर बता देना, ताकि एटलीस्ट मेरे को पता तो चले कि किन बंदों ने ये वाला ग्लिच यूज़ किया है। And I am damn sure यार जिन बंदों को इस ग्लिच का पता चल गया होगा उन्होंने तो पक्का भाई इस वाले ग्लिच का यूज़ किया होगा एंड उनको काफ़ी सारे डायमंड भी यहाँ पर मिले होंगे, ठीक है। सो यहाँ पर गाइस मैं तुम्हें सबसे पहले एक चीज़ बता दूँ कि यहाँ पर जो ये ग्लिच हुआ था इसके बाद क्या हुआ था गरेना वालों ने मतलब क्या कुछ किया था एंड जिन्होंने ये ग्लिच यूज़ किया क्या उनकी अभी परमानेंट आईडी बैन होने वाली है, और होने तो होने क्या वाला है उनके साथ, एंड क्या ये ग्लिच फिर से वर्किंग होगा एंड क्या कुछ अभी पूरा सीन रहने वाला है। सो ये चीज़ें भाई तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। सो इनको सुन लेना भाई, अगर ये नहीं सुना आगे जाके भाई तुम्हारे साथ इतनी सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है, मैं क्या ही बोलूँ, ठीक है।
तो
सो सुन लो यार क्या जा रहा है भाई, चार पाँच की वीडियो बना, चार पाँच मिनट की वीडियो है, देख लो तुम्हें सारा कुछ पता चल जाएगा। सो यहाँ पर मैंने तुम्हें पूरा वर्किंग बता दिया ग्लिच का कि कैसे वर्क कर रहा था एंड सारा कुछ मैंने मैकेनिज्म बता दिया। एंड अभी ये वाला इवेंट गरेना वालों ने शट डाउन कर दिया है एंड अभी मे बी ये वाला इवेंट नहीं ओपन हो रहा। सो, यहाँ पर गाइस कल हुआ कुछ ऐसा था कि मतलब जैसे भाई ये वाला इवेंट आया ना, वो बहुत सारे बंदों ने लाखों में डायमंड लुटे एंड क्या बोलते हैं जिन बंदों ने डायमंड यूज़ कर लिए भाई उनका तो गरेना वालों ने अभी तक कुछ नहीं किया, उनका मैं बताऊंगा फ्यूचर में क्या कुछ होने वाला अभी। बट जिन्होंने यूज़ नहीं किए थे वो डायमंड, तो वो डायमंड गरेना वालों ने वापस ले लिए थे, ठीक है। लाइक जितने उन्होंने डायमंड अपना इस ट्रिक से लुटते थे, दस लाख बीस तीस लाख जितने भी लुटते थे, एंड अगर उन्होंने वेस्ट नहीं किए थे वो डायमंड, तो गरेना वालों ने भाई माइनस कर दिए उनके सारे डायमंड, ठीक है।
सो
लाइक भाई तुम मान के चलो तुमने इस वाले ट्रिक का यूज़ किया एंड तुमने एक लाख डायमंड लिए, ठीक है। एंड अगर तुमने यूज़ नहीं किए सो कुछ टाइम बाद तुम्हारे वो एक लाख के एक लाख डायमंड सारे के सारे गरेना वालों ने वापस ले लिए, मतलब अकाउंट में से माइनस कर दिए। सो कुछ ऐसा सीन रहा था उन बंदों के साथ जिन्होंने इस वाले ट्रिक का यूज़ करके डायमंड वेस्ट नहीं किए थे। बट तुम्हें पता है मैक्सिमम बंदों ने इस वाले ट्रिक का यूज़ करके डायमंड वेस्ट कर लिए थे। सो एंड बहुत सारे बंदों ने तो बैजेस भी बाय किए थे, बहुत सारे बंदों ने अपनी दूसरी दूसरी आईडी में गिफ्ट वगैरह सेंड किया था एंड बहुत सारे बंदों ने अपनी आईडी में ये वाले डायमंड यूज़ कर लिए थे। सो उनका भी क्या कुछ होने वाला है उसके बारे में बात करेंगे। एंड अभी भाई तुम्हें सीरियसली काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
बट भाई मैं तुम्हें एक चीज़ बता दूं यार, मेरे चैनल की लंका लगी पड़ी है, लाइक भाई मेरे व्यूज़ नहीं आ रहे यार, हर वीडियो दस नंबर पे रैंक कर रही है, एल लग चुके हैं भाई चैनल की। सो मेरी तुम सभी से एक रिक्वेस्ट है कि गाइस इस वाली वीडियो को प्लीज़ से अपने तीन दोस्त के साथ शेयर कर देना, ठीक है। तुम्हारे एटलीस्ट तीन दोस्त तो होंगे जो फ्री फायर खेलते होंगे, उनके साथ शेयर कर देना एंड उनको बोलना कि इस वाली वीडियो को पूरा देखें प्लीज़ गाइस, यही रिक्वेस्ट है। एंड हर एक बंदा कैसे एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना भाई की इतनी तो हेल्प तुम कर सकते हो यार, because मेरे अभी बुरा टाइम चल रहा था, अभी एग्जाम्स चल रहे थे, सो इस वजह से मैं इनएक्टिव हो गया था। एंड भाई तुम्हें पता है यूट्यूब लंका लगा देता है चैनल की फिर। सो यही रीज़न था गाइस, प्लीज़ यार थोड़ी सी हेल्प कर देना, शेयर कर देना इस वीडियो को दबा के प्लीज़।
समझ रहे हो?
सो अभी भाई हम लोग वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पर गाइस जिन बंदों ने ट्रिक का यूज़ करके सारे के सारे डायमंड वेस्ट कर दिए थे या फिर अपना बैचेस बाय कर लिए थे या फिर अपनी दूसरी आईडियो में सेंड कर दिए थे, उनके साथ क्या कुछ होने वाला है। सो यहाँ पर गरेना वाले तुम्हें पता है कि एकदम से डिटेक्ट नहीं कर सकते कि किसने क्या कुछ किया था, उनका सिस्टम इतना ज़्यादा तो एडवांस नहीं है, एलियन ने तो उनको टेक्नोलॉजी तो दी नहीं है। सो यहाँ पर गाइस दो चीज़ें हो सकती है, ठीक है, या तो गरेना माफ़ करेगा या साफ करेगा, ठीक है। अगर तुम इस बात को नहीं समझे मैं तुम्हें एक्सप्लेन करता हूँ।
सो
माफ़ करने का मतलब है कि भाई जो भी तुमने डायमंड से यहाँ पर परचेस किया था, लाइक तुमने अपने अगर दोस्तों को सेंड कर दिया हुआ, गिफ्ट वगैरह कर दिया हुआ, वो तो मैक्सिमम चांस है कि भाई जो तुमने गिफ्ट सेंड किया वो तो अपने दोस्त के आईडी में रहेगा, because इसको डिटेक्ट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है कि भाई किसने किसको क्या कुछ सेंड किया है। सो ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रहेगा, काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग रहेगा गरेना के लिए। सो अगर तुमने अपने दोस्तों की आईडी में कुछ कुछ सेंड करते हुए या अपनी सेकंड आईडी में कुछ कुछ सेंड कर दिया होगा डायमंड का यूज़ करके, सो यहाँ पर तुम्हारे चांस बहुत कम है कि गरेना तुम्हें वो आइटम वापस ले लेगा। सो इसके काफ़ी कम चांस है। बाकी अगर तुमने खुद की आईडी में कुछ बाय किया होगा या परचेस किया होगा वो उसके थोड़े ज़्यादा चांस है, बट गरेना में भी ये चीज़ भी ना करे, वो तो देखी जाएगी। बाकी साफ़ करने का मतलब मैं तुम्हें अभी एक्सप्लेन करता हूँ। साफ़ करने का मतलब यही है कि गाइस अगर तुमने यहाँ पर डायमंड का यूज़ किया है तो जितने तुमने डायमंड यूज़ किया उस पर रिस्ट्रिक्शन लगा देगा गरेना, ठीक है। लाइक भाई तुमने अगर एक लाख डायमंड वेस्ट किए हैं ट्रिक का यूज़ करके तो तुम्हारे अकाउंट में एक लाख डायमंड की माइनस वाली रिस्ट्रिक्शन लग जाएगी। लाइक भाई तुम्हें अपना एक लाख डायमंड देना पड़ेगा, तब जाके भाई तुम अपनी आईडी को खेल पाओगे, मैच प्ले कर पाओगे। एंड भाई देख लो यार, आईडी बैन ही मान के चलो भाई तुम। बट ऐसा करने के चांस गाइस गरेना वालों के कमी है, because अगर गरेना वालों ने ऐसा किया तो यार उनकी काफ़ी सारी ऑडियंस कम हो जाएगी। सो मे बी गरेना ऐसा नहीं करेगा। बाकी मैं इंटरनल टीम से कुछ तुम्हें पूछ पाछ के बताऊंगा कि इस पर गरेना वाले क्या कुछ एक्शन लेने वाले हैं। सो उसके लिए तुम चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो, मैं इस पर भी तुम्हें अपडेट दे दूंगा। दूसरा भाई जिन बंदों ने इस वाले ग्लिच का यूज़ करके डायमंड नहीं लिए हैं तो भाई तुम चिल करो यार, because ऐसे ग्लिच का यूज़ करने का कोई फ़ायदा नहीं भाई। गरेना वाले भाई देख लो, अगर उनके बंदों के अकाउंट में भी रेस्ट्रिक्शन लग गया, वो गेम ही नहीं खेल पाएंगे, उन्होंने कुछ भी रेयर लिया हो उसका क्या मतलब बनता है भाई, ठीक है। सो अपना मैं तुम्हें यही रिकमेंड करूँगा, ऐसे ग्लिच आए तो यार यूज़ मत ही करो तो ही फ़ायदा, because कोई फ़ायदा नहीं है भाई, आगे तुम्हें पछताना पड़ सकता है। एंड एक और बात ही गाइस यार, कल रात मेरे साथ कुछ ऐसा पैरानॉर्मल सा हुआ था ना, मैं क्या ही बोलूँ यार। कल रात भाई सीरियसली मेरे को नींद नहीं आई, मेरे मेरे साथ कुछ भूती एक्टिविटी हुई थी, ठीक है। लाइक मैं झूठ तो बोल नहीं रहा, जो सच्चाई है वो तुम्हें बता रहा हूँ। सो अगर तुम चाहते हो मैं इस पर स्टोरी टाइम लाऊँ कि बताऊँ कि मेरे साथ कल रात क्या हुआ था, क्या कुछ मतलब पैरानॉर्मल एक्टिविटी हुई थी, सो एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना, तुम्हारा भाई इस पर एक स्टोरी टाइम वीडियो बना देगा। एंड मैं जो बोलूँगा भाई सच होगा, कुछ भी मैं बकवास नहीं मानने वाला, जो आजकल काफ़ी सारे यूट्यूबर कर रहे हैं स्टोरी टाइम के वीडियो वीडियो के नाम पे भाई कुछ भी पहले जा रहे हैं। बट जो मेरे साथ वो चीज़ हुई थी कल रात वो एकदम हंड्रेड एंड वन परसेंट रियल थी। सो अगर तुम चाहते हो मैं उस चीज़ पे तुम्हें स्टोरी टाइम दूं एंड वो घोस्ट स्टोरी तुम्हें सुनाऊं, सो एक बार कमेंट करके अभी के अभी बता देना, तुम्हारा भाई उस पर वीडियो ला देगा। एंड आज के लिए बस इतना ही, होप करता हूँ वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। Till then bye.